नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में जिसका नाम है civilplusit techno. दोस्तों आज के Video में हम डिस्कस करेंगे AutoCAD के बारे में। AutoCAD में हम ड्राफ्टिंग और एनोटेशन के बारे में बात करेंगे। दोस्तों उसमें एक फंक्शन आता है जो कि है ड्रॉ। ड्रॉ में जितनी भी कमांडें हैं हम आज उसके बारे में बात करेंगे। तो चलो चलते हैं दोस्तों। सबसे पहले हमें जाना है AutoCAD में। AutoCAD में जाने के बाद दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपको देखना है, यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ होम दिया हुआ है और यहाँ पे ड्राफ्टिंग एंड एनोटेशन है। ड्राफ्टिंग और एनोटेशन के अंदर ही होम आता है। होम के अंदर दोस्तों हमें यहाँ पे इतनी सारी कमांडें दी गई हैं। आज हम इन कमांडों के बारे में बात करेंगे। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारे पास पहली कमांड जो है वो है लाइन कमांड। लाइन कमांड का प्रयोग हम दोस्तों किसी भी तरीके का स्ट्रक्चर बनाने में कर सकते हैं। अगर आप you AutoCAD पे नए हैं, आपको AutoCAD नहीं चलानी आती है तो ये Video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। और अगर आप यूट्यूब AutoCAD चलाते हैं तो भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगी दोस्तों। तो देखिए हम यहाँ पे लाइन कमांड यूज़ करने के लिए पहले कोई भी इनिशियल पॉइंट ले सकते हैं। इनिशियल पॉइंट लेने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ दिख रहा होगा ऑर्थो लिखा हुआ है और यहाँ पे कुछ डायमेंशन दी हुई है। आप चाहें तो आप अपनी पसंद से जो भी डायमेंशन देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। सपोज़ करिए मैं यहाँ पे हंड्रेड फीट ये डायमेंशन देता हूँ। तो दोस्तों ये हंड्रेड फीट इसने पिक कर ली है। उसके बाद अगर आप इसको वर्टिकल डायरेक्शन जितना देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। सपोज़ करिए मैं यहाँ पे इसको फिफ्टी फीट देता हूँ और उसके बाद मैं इसको यहाँ से हंड्रेड फीट फिर से इसको डायमेंशन देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों आप चाहें तो इसको डायरेक्टली यहाँ पे भी सिलेक्ट करके इसको बना सकते हैं, या फिर आप यहाँ से मैन्युअली फिफ्टी फीट दे के इसको पूरा rectangle एक कन बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए एक rectangle बन चुका है। ये है हमारा लाइन कमांड से बना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट कमांड है वो है हमारे पास polyline. Polyline दोस्तों, polyline भी सेम लाइन कमांड की तरह होती है, लेकिन इसका प्रयोग थोड़ा अलग होता है। इससे भी आप rectangle बना सकते हैं, लेकिन दोस्तों इसमें आप एज ए लेंथ भी यूज़ कर सकते हैं, इसको एज ए आर्क भी बना सकते हैं, इसका हाफ विड्थ भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे नीचे काफ़ी फंक्शन दिए गए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप इसको लेंथ के लिए यूज़ कर रहे हैं तो आप यहाँ से ईजिली कोई भी डायरेक्शन दे सकते हैं। सपोज़ करिए मैं यहाँ पे मैन्युअली हंड्रेड डायमेंशन इसको दे रहा हूँ, तो इस नीचे को हंड्रेड डायमेंशन पिक कर ली है हमारी। उसके बाद यहाँ से फिर से हम इसको अगर हंड्रेड देते हैं तो ये ऑटोमेटिकली वहाँ से पिक कर लेगा। और उसके अलावा आप यहाँ से सीधा क्लिक करके दोस्तों इसको ऐसे आसानी से इसकी डायमेंशन ले सकते हैं और इसको यहाँ पे जोड़ सकते हैं। ये एक दोस्तों एक क्यूब बन गया है। दोस्तों पॉलीलाइन में और लाइन कमांड में एक फ़र्क होता है। जब हम इसको सिलेक्ट करते हैं तो देखिए दोस्तों ये लाइन कमांड है, इस लाइन कमांड को हम जब सिलेक्ट करेंगे तो ये सेपरेटली सिलेक्ट होगी, ये पूरा बॉक्स एक साथ सिलेक्ट नहीं होगा। यहाँ पे इसको सिलेक्ट करेंगे तो ये अलग से सिलेक्ट होगा, ये अलग से होगा और ये अलग से। आप चाहे तो इसको अलग भी कर सकते हैं। ये एक बॉक्स नहीं है दोस्तों, ठीक है। पर इसके कंपैरिजन में जो आपने पॉलीलाइन बनाई है, जब आप उसको कहीं से भी सिलेक्ट करते हैं तो दोस्तों वो देखिए वो पूरा सिलेक्ट होगा और इसे आप अलग नहीं कर सकते, ये इंक्रीज़ ही होगा। आप इसे किसी भी शेप में ले जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये एक ही लाइन रहेगी, ये आपकी लाइन टूटेगी नहीं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं जो हमने लाइन कमांड बनाई थी वो सेपरेट हो चुकी हैं, वो सभी एंगल्स या जो भी लाइनें हैं वो अलग अलग हो चुकी हैं, पर पॉलीलाइन के केस में ऐसा नहीं हुआ। ठीक है दोस्तों, अभी हमारे पास जो नेक्स्ट कमांड है वो है हमारे पास सर्कल। ठीक है दोस्तों, सर्कल आपको पता है क्या होता है। सर्कल हमारा रेडियस से बनता है, हम यहाँ पे रेडियस दे सकते हैं। सपोज करिए यहाँ पे मैं 50 रेडियस देता हूँ तो हमारा ये सर्कल यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। उसके अलावा हम यहाँ पे मल्टीपल कितने भी चाहें सर्कल बना सकते हैं। यहाँ पे आप सर्कल कमांड को यूज़ करके। ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो नेक्स्ट कमांड है हमारे पास वो है हमारे पास आर्क कमांड। आर्क कमांड का दोस्तों आपने क्या करना है, इसके लिए आपको तीन पॉइंट सेलेक्ट करने पड़ेंगे। आर्क आपको पता है कि वो हाफ ऑफ रेड सर्कल होती है। देखिए दोस्तों, आप इसको इजीली कुछ भी बना सकते हैं। यहाँ पे आप आर्क कमांड का प्रयोग करके कोई भी शेप में आप उसे बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, होपफुली आपको ये आर्क समझ आ गया हो। उसके बाद दोस्तों देखिए हमारे पास यहाँ पे rectangle है। जब हम rectangle पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ से हम इजीली rectangle पिक कर सकते हैं और rectangle बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आप ऐसे rectangle नहीं बनाना चाहते हैं तो आप rectangle की लेंथ खुद से भी दे सकते हैं।
देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे दो फीट सेलेक्ट किया था तो वो काफ़ी छोटा बना है। हम यहाँ से फिर से एक पिक करेंगे और एक मैनुअली डायमेंशन देके rectangle बनाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये मैंने 200 दी थी तो ये rectangle उसने पिक कर लिया है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद rectangle में दोस्तों एक और कमांड आती है हमारी पॉलीगन। पॉलीगन आपको पता है इसके फाइव साइड्स होती हैं। उसके बाद दोस्तों हमें जाना है यहाँ पर, ये हमारे पास सेंटर लाइन है सर। ठीक है दोस्तों, सेंटर लाइन के लिए हमारे पास यहाँ पे देखिए दोस्तों काफ़ी ऑप्शंस हैं। जब यहाँ पे सेंटर लाइन पिक करेंगे सेंटर कमांड को, तो दोस्तों यहाँ से एक ये इलिप्टिकल शेप का बनेगा। दोस्तों ये एक तरह का सर्कल भी होता है और ये एक इलिप्टिकल शेप का आप यहाँ से दे सकते हैं। आप इसको जैसे अंदर लेके जाएंगे तो ये देखिए दोस्तों ये इस तरह की शेप में भी आ सकता है, और आप जब इसे बाहर ले जाएंगे तो ये इस तरह की शेप में भी आ सकता है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे सेंटर लाइन के ही अंदर हमारे पास कुछ और भी हैं। यहाँ पे दोस्तों देखिए एक्सिस है, क्रिएट एन एलिप्स और एन एलिप्टिकल आर्क। दोस्तों जैसा आपको डायग्राम में दिख रहा है वो इस तरह की शेप आप इससे ईजिली बना सकते हैं। आपको सिंपली क्लिक करना है, उसके बाद आपको दूसरी जगह क्लिक करना है, फिर आप इसको ईजिली जिस तरह से आप बनाना चाहते हैं आप उसको बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये एक इलिप्टिकल शेप जो है वो तैयार हो चुकी है यहाँ पे। उसके बाद फर्दर हमारे पास एक और ऑप्शन है, वो है इलिप्टिकल आर्क। दोस्तों इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें दो पॉइंट सेलेक्ट करने हैं, फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट। उसके बाद हमें यहाँ से एक कट पॉइंट सेलेक्ट करना है, उसके बाद हम इसको ईजिली रिमूव कर सकते हैं। जितनी भी आपको आर्क चाहिए आप उतनी यहाँ से इसको ईजिली बना सकते हैं। जितना आपको बनाना है आप वहाँ पे ले जाके इसको क्लिक करिए और ये उतनी आर्क बन जाएगी। दोस्तों होपफुली आपको ये वाली कमांड समझ आई रही होंगी। उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट कमांड है दोस्तों वो है हैच कमांड। हैच कमांड जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा है, इसमें लिखा है फिल एन इनक्लोज्ड एरिया और सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट विथ ए हैच पैटर्न और फिल। दोस्तों हैच कमांड का प्रयोग हम स्पेशली इसलिए करते हैं अगर हमें कोई एरिया स्पेशली कोई एरिया को अगर रिप्रेजेंट करना है या उसको दिखाना है कि ये कट है, या फिर हम जब क्रॉस सेक्शन किसी का दिखाते हैं तो क्रॉस सेक्शन के लिए हम हैच कमांड का प्रयोग करते हैं, या फिर हम वहाँ पे जब भी ब्रिक वर्क दिखाना होता है या हमें कुछ भी ऐसी चीज़ जो रिप्रेजेंट करनी है बाय विजुअली टू डी में, तो दोस्तों वहाँ पे हम करते हैं हैच कमांड का प्रयोग। तो उसके लिए हम यहाँ पे दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पे हम लेंगे एक rectangle. दोस्तों यहाँ पे हम एक rectangle बना लेंगे। rectangle के अंदर हम एक और rectangle बना लेते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमने दो rectangle ले लिए हैं। अब हम हैच कमांड का प्रयोग करेंगे। जैसे ही हम हैच कमांड का प्रयोग करते हैं दोस्तों, तो यहाँ से हमें कुछ भी इसमें से एक सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, जैसे हम यहाँ से सिलेक्ट करेंगे तो उसके बाद हमारे पास जब हम उसको हैच कमांड को सिलेक्ट करने के बाद वहाँ पे इंटरनली इसमें कोई भी पॉइंट पे पिक करेंगे तो उसके बाद ये हमारे हैच जो है वो यहाँ पे हो जाएगा। दोस्तों इसका स्केल बहुत छोटा है, इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये काफ़ी वाइट दिख रहा है, क्योंकि दोस्तों आपको जब इसे जूम करेंगे तभी आपको इसमें हैचिंग दिखाई देगी। दोस्तों इसका वाइट दिखने का रीज़न ये है कि इसका साइज़ जो है जो काफ़ी छोटा है, इसका स्केल हमें इंक्रीज़ करना पड़ेगा। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको कर्सर लेके जाना है इसके ऊपर और यहाँ पे करनी है डबल क्लिक। दोस्तों डिलीट करने के बाद में यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे स्केल का एक ऑप्शन है, आपको उस स्केल के ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पे इसको कर देना है हंड्रेड। हंड्रेड करने के बाद आप देख पा रहे हैं दोस्तों कि जो हैचिंग है वो हमें विजिबल है और ये हमें काफ़ी बड़ी दिख रही है। पहले जो वाइट कलर आ था वो अब वाइट कलर इस पर नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हैचिंग में एक और करके दिखा देता हूँ आपको। आपको यहाँ से कुछ भी सिलेक्ट कर लेना है। सपोज यहाँ से मैं ये ब्रिक वर्क जो है वो यूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं करूँगा इसको क्लिक। उसके बाद दोस्तों सेम इट इज़, इसको भी आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो स्केल है वो इसका करना है चेंज। स्केल चेंज करने के बाद दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि जो पीछे हमारी जो हैचिंग थी वो अब हमें विजिबल हो गई है। दोस्तों इस हैचिंग का ये मतलब है, देखिए जो ब्रिक वर्क है यहाँ पे ब्रिक वर्क हो रखा है और ये जो लाइनें लगी हुई हैं ये हो रही है हमारी कंक्रीट की, कि यहाँ पे कंक्रीट है और ये हमारा क्रॉस सेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। हैचिंग हम मोस्टली इसलिए यूज़ करते हैं दोस्तों, अगर हमने कोई फिलिंग की गई है या हमने यहाँ पे कुछ बनाया है तो हम उसे हैचिंग के थ्रू रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगली कमांड जो हमारे पास है वो दोस्तों यहाँ पे है। हम जाएंगे ड्रॉ में। ड्रॉ में जाने के बाद दोस्तों हमें करना है क्या है, ड्रॉ में जाने के बाद हमें देखना है यहाँ पे, यहाँ पे जो हमारे पास फर्स्ट है वो आई है हमारे पास spline फिट। ठीक है दोस्तों, अब spline फिट को हम क्या करेंगे, करेंगे सिलेक्ट।
इस कमांड को सिलेक्ट करने के बाद में हमें यहाँ पे करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि इसका स्टार्ट पॉइंट लेना है और उसके बाद में आपको इसके सेकंड पॉइंट लेना है। दोस्तों जो spline जो लाइन है और जो कमांड है वो हमेशा दो पॉइंट पे चलती है, एक इनिशियल पॉइंट पे, एक फाइनल पॉइंट पे। जब आप इसका next point final point select कर लेंगे तो इसका जो लास्ट फर्स्ट पॉइंट होगा वो इसका ख़त्म हो जाता है और इसका जो सेकंड पॉइंट होगा वो इसका इनिशियल पॉइंट बन जाता है। तो देखिए दोस्तों ये हमने क्लिक कर दी तो जो हमारा सेकंड पॉइंट था वो अब इसका इनिशियल पॉइंट बन चुका है और जो इसका फर्स्ट पॉइंट था वो वहाँ से गायब हो चुका है। अब जब भी हम इसका सेकंड पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो इसका जो सेकंड पॉइंट था इनिशियल वो अब इसका फाइनल पॉइंट बन चुका है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारी spline command ऐसे यूज़ होती है। इससे आप कुछ भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आप इससे पहाड़ बना सकते हैं। अगर आपको कोई सीनरी का यूज़ करना है तो आप यहाँ से इसको सीनरी के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपको कुछ चेंजेस करने तो आप यहाँ से पिक करके इजीली इसको चेंजेस कर सकते हैं। आपको कुछ भी चाहिए, थोड़ी बहुत अगर अलग लग रही है तो आपको इसको कट करने की ज़रूरत नहीं है या फिर आपको नई spline लेने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ से ही इसको थोड़ा बहुत बढ़ा सकते हैं या कुछ जो माइनर चेंजेस है वो आप यहाँ से इजीली कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों हमें ड्राइंग पे ड्रॉ पे फिर से जाना है और यहाँ से अगली लाइन जो हमारी कमांड है हमें वो चूज़ करनी है। यहाँ पे जो हमारी अगली कमांड है वो है spline cv. ठीक है दोस्तों, spline cv का क्या है, जो spline है वो सेम है लेकिन जो हमारा cv है वो है कंट्रोल वर्टिकल्स। दोस्तों इसमें क्या होगा, इसमें भी सेम जो लाइन है वो सेम इसी तरह बनेगी, लेकिन उसमें ऐसा होगा कि हम जब भी बनाएंगे तो उसमें दो पॉइंट पे काम नहीं करेगी ये, इसके हमें सभी पॉइंट्स विजिबल होंगे। तो हम इसको करते हैं कंपेयर। ठीक है दोस्तों, ये हम इसका फर्स्ट पॉइंट लेते हैं, उसके बाद हम इसका लेते हैं सेकंड पॉइंट। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये एक तरीके का इसका कॉपी बन रहा है, इसका एक जीरोक्स बन रहा है, लेकिन वो हमारे एक वर्टिकल पॉइंट में है, वर्टिकल कंट्रोल है इसका। ठीक है दोस्तों, लेकिन ये spline ही है, लेकिन इसका एक वर्टिकल जो लाइन है वो भी साथ में बन रही है, लेकिन इसमें उतनी कर्व्स नहीं आ रही जितनी कर्व्स हमारी spline command में थी। ठीक है दोस्तों, ये थी हमारी spline cv command. अगर आपको इसको चेंज करना है दोस्तों तो आप इस लाइन के ऊपर क्लिक नहीं करेंगे, आपको यहाँ से चेंज करना पड़ेगा। अगर आप इसको कोई माइनर सी इसमें कोई चीज़ें चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको ईज़िली चेंज कर सकते हैं। इसको आपको अगर ऊपर लेके जाना है या नीचे करना है, जो भी है, आप यहाँ से ईज़िली इसका कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये एक जिग जैग के फॉर्म में होती है। अगर आप यहाँ पे कुछ भी जिग जैग, अगर आपको वाटर रिप्रेजेंट करना है तो आप यहाँ से इसको एज ए वाटर की तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और इसे आप अगर पहाड़ की तरह यूज़ करना चाहते हैं दोस्तों तो आप उस तरह से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है, आप इसे किस तरह से यूज़ करना चाहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये इन दोनों कमांड्स में फ़र्क आ गया, आपका पता चल गया कि इसका जो है एक वर्टिकल फॉर्म प्रोड्यूस होती है और अपनी जो spline command है उसमें वर्टिकल फॉर्म यूज़ नहीं होती है, उसमें आप सीधा spline से ही करेंगे। आपको एडिटिंग के लिए यहाँ से अलग से कोई चीज़ नहीं मिलेगी, आपको इसी से ही आप कर सकते हैं चेंज। यहाँ पे आपको वर्टिकली कुछ नहीं कंट्रोल दिखेगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट कमांड है वो हमारे पास है कंस्ट्रक्शन लाइन। दोस्तों ये basically line as a axis की तरह यूज़ होती है। जब भी हमें कोई कंस्ट्रक्ट करना होता है तो हम यहाँ पे एक एक्सिस की तरह एक लाइन बना सकते हैं। दोस्तों इस लाइन का, इस कमांड का ना ही कोई इनिशियल पॉइंट होता है और ना ही कोई फाइनल पॉइंट होता है। यह हमेशा वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में भी काम कर सकती है। दोस्तों देखिए आप इसको 360 डिग्री रोटेट कर सकते हैं और इसका प्रयोग आप आसानी से किसी भी कंस्ट्रक्शन लाइन के लिए काम में ला सकते हैं। जैसे कि हमने इसको एज ए एक एक्सिस की तरह यूज़ कर लिया है। अब हमें चाहते हैं कि हम इसके ऊपर ही कंस्ट्रक्ट करें, तो हम यहाँ से सपोज करिए कोई घर बनाना चाहते हैं और हम इसको एग्जैक्ट उसी लाइन पे चाहते हैं जिस पे ये बन रही है, तो ये दोस्तों हमारा देखिए रूम की तरह काम कर जाएगा। दोस्तों आप इसको एक एज ए एक्सिस की तरह यूज़ कर सकते हैं कि आपको इस लाइन के बाहर नहीं जाना है या इस लाइन के अंदर रहना है। तो दोस्तों देख रहे हैं आप, इस लाइन का कोई भी इनिशियल पॉइंट या फाइनल पॉइंट नहीं है, ये लाइन कभी ख़त्म नहीं होती। आप चाहें तो इस लाइन को ट्रिम कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से इसको एल कमांड लेके इसको यहाँ से ट्रिम करने के दिखा देता हूँ आपको। देखिए दोस्तों ये ईज़िली ट्रिम हो सकती है लाइन, आप इसे कहीं से भी ट्रिम कर सकते हैं।
ठीक है दोस्तों, उसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट कमांड है वो हम जाएंगे फिर से ड्रॉ में। ड्रॉ में जाने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पे हमारे पास जो नेक्स्ट कमांड है वो है हमारे पास रे। दोस्तों रे कमांड जो है वो भी सेम एट इज़ हमारी एक कंस्ट्रक्शन लाइन की तरह है, लेकिन दोस्तों इस लाइन का एक इनिशियल पॉइंट है लेकिन इस लाइन का कोई फाइनल पॉइंट नहीं है। मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, इस लाइन का कोई भी फाइनल पॉइंट नहीं है। तो आप इस लाइन को किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं जैसे आप चाहें। मैं यहाँ पे इसको आपको एक साइकिल का टायर बना के दिखा देता हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पे इसको ट्रिम करके आपको दिखा देता हूँ। इसे आप इजीली ट्रिम कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप देख पा रहे हैं आप इसका प्रयोग करके आसानी से इस तरीके से आप कुछ भी बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो है ड्रॉ में हमारे पास ऑप्शन आता है मल्टीपल पॉइंट्स का। ठीक है दोस्तों, इन पॉइंट्स का यूज़ हम करते हैं मोस्टली अगर आपको कोई नदी या आप या कुछ ऐसा रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आपने कोई डायग्राम बनाया है जिसमें आपको पॉइंट्स रिप्रेजेंट करना ज़रूरी है, तो वहाँ पे आप इसका यूज़ कर सकते हैं। मोस्टली इनका प्रयोग कंटूरिंग में किया जाता है, कंटूरिंग के लिए ये बेस्ट है। देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे पहला क्लिक करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे कोई दूसरा पॉइंट ले लेते हैं और फिर हम यहाँ ले लेते हैं तीसरा पॉइंट। ठीक है दोस्तों, अब इन पॉइंट्स पे आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे ईजिली कुछ भी बना सकते हैं। सपोज़ करिए आप जब भी जाएंगे तो आपको ये पॉइंट्स मिल जाएंगे। आप यहाँ पे जो भी चीज़ चाहेंगे आपको ईजिली मिल जाएगी क्योंकि ये पॉइंट आउट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो थ्री पॉइंट के लिए आपका यहाँ पे इसका ये यूज़ होता है, थ्री पॉइंट मल्टीपल पॉइंट के लिए। ठीक है दोस्तों, आप यहाँ पे थ्री पॉइंट लिए मैंने, आप चाहें तो जितने मर्जी पॉइंट चाहें ले सकते हैं, आपको जितने की ज़रूरत है आप उतना ले सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों हमारे पास आता है मेज़र। मेज़रमेंट के लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको कोई ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको ब्लॉक जो है वो करना है सिलेक्ट। यहाँ से आपको करना है सेकंड पॉइंट स्पेसिफाई। ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसने ये जो मेज़रमेंट की है ये हमारे पास आई थी 1.768। ठीक है दोस्तों, तो आप इससे कर सकते हैं मेज़रमेंट। तो दोस्तों होपफुली आपको ये जो ड्रॉ है, जो हमारे ड्राफ्टिंग एनोटेशन में जो आई है, या इन कमांड्स को आपको समझ आ गई होगी कि इनका प्रयोग कैसे करते हैं, यहाँ से इनको कैसे यूज़ करते हैं, इनका क्या यूज़ है क्या नहीं है, इनसे आप क्या बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको कुछ समझ नहीं आएगा तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं वो आपके लिए फिर से एक सेपरेट Video बना दूंगा। इसके अलावा मैंने यहाँ AutoCAD से रिलेटेड दो तीन Video और बनाए हैं जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। वो उनका डिस्क्रिप्शन लाइन, उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा। इस Video को देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। दोस्तों बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरे आने वाले जो भी नई Video हैं वो आपको डायरेक्ट मिल सकें। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट जो मैं Video बनाऊंगा वो मैं बनाऊंगा मॉडिफाई पे। उसमें मॉडिफाई में आपके पास जो भी यहाँ पे चीज़ें हैं वो आपको मैं समझा दूंगा। तो Video देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करिए चैनल को। Thank you.